हलो इस्टुडेंट्स मैसल प्रसान सुकला और आप देख रहे हैं कलर्स ओफ कमेस्टी आज का इंप्टन टॉपिक यह है कि हम कलर्स जैसे सलफाइट्स सलफाइट्स के कलर को कैसे याद करना है देखें प्रसेंट टायम में हम वो सारे वीडियो बना रहे हैं जो अभी Technics अभी हम जो है वीडियोस अपलोड कर रहे है लेकिन वो सारे वीडियोस भी हम अपलोड करेंगे जो चैप्टर वाइस और प्रॉपर तरीके से एक है बडिए करना है और आप देखिये कि जब हम चैप्टर वाइस अनुट करेंगे तो deffinitली कुछ न कुछ नया मिलेगा आपको उसमें अभी हमारा मेंज जो फोकस है वो ये कि जो अपकमिंग इस्टुडेंट्स है हमारे जो अभी आय टी जई-ई का पेपर देने वाले हैं जई-ईडवान्स और जई-ई-मेंस और जो मेडिकल का पेपर देने वाले हैं उनके लिए chemistry में normally concepts present time में सबको आ गया है इस समय finally ये है कि सबको सारे chapters आ चुके हैं और सबको सबकुछ तयार हो चुका है लेकिन कुछ ऐसी techniques जिनका use करके हम papers में एक-एक question को solve कर सकते हैं एक-एक question से हम अपनी rank को सुधार तकते हैं पता नहीं वो कौन सा एक question extra हो जाए कि ज sulphides का color कैसे याद करना है तो बहुत important है ढंक से समझेगा जरा जो colors है मारकर यह रहा मारकर मेरा तो देखें कौन-कौन सा जैसे मालिया भी पिछले से पिछले साल एक-दो साल पहले आया है questions की which one of the following compounds metal sulphides are black कौन से black है तो आज हम आपको सारे metals के sulphides कि किस color के होते हैं यह आप आपको एक summarize करेंगे और आपको summarize नी करेंगा आपको याद कराएंगे 2-3 मिनिट में मैं आपको सारे के सारे sulfides याद करा दूंगा तो आप बस ध्यान रखे कि कैसे याद करना है देखिए आपको बस simply किस तरीके से हम काम करेंगे बस हिंदी में आपको लिखना है आज आज कुमारे कुमारे समझते न कुमारे मतलब कुमारे मतलब अनमेरिट ठीक है न आज कुमारे पागल होंगे आज कुमारे पागल होंगे पागल हो मत जाना आज कुमारे बस सुनना है आज कुमारे पागल होंगे जब कुमरे पागल हो जाएंगे फिर कोई भी ना नहीं कहेगा फिर फिर कोई भी ना नहीं कहेगा देखे एक बात ध्यान रखेगा शाम दाम दंड भेद हर नीती का यूज़ करके अगर आपको एलिमेंट्स याद हो जाते हैं तो फिर ये कोई पूछन नहीं वाला कि आपको कौन सी टेकनी की याद है वहाँ संपल कुछन पूछा जाएगा वन और मोर दन वन या इंटीजर टाइप कुछन होंगे तो आपको बस केवल टिक करना है आज कुमारे पागल हो ज पागल हो जाएंगे तो कौन नहीं कह पाएगा बस दीज सलफाइट्स आर दीज सलफाइट्स आर ब्लैक ये ब्लैक होते हैं अब देखें बिल्कुल क्लियर आज मतलब सिल्वर कुमारे कॉपर पागल पीबी भाई पीजी तो कुछ होता नहीं है पीबी होंगे एच जी फि कोई कोबाल्ट कोई भी भी बिसमत ना सोडियम नहीं निकल और कहेगा से कुछ भी नहीं है मतलब ये हमने केवल एक रिदम बनाने के लिए आज कुमारे पागल होंगे फिर कोई भी ना नहीं कहेगा तो ये सारे सलफाइट्स ब्लैक होंगे अब देखें सिल्वर का स्फ लफाइट्स सीह पीपेएस एच जीएस एफ एच सी एच ऑगर्फ यॉएस बी आई क्या होता है बी आई टु एस त्री इस पर ज़रा ध्यान दो बाकी Na2S、neis ये सारे इसलफड ब्लैक होते हैं बस Bi2S3 क्या है कि इसका PPT फॉर्म ब्लैक होता है और इसका क्रिस्टलाइन फॉर्म ब्राउन होता है नोट कर लिजे आप कि इसका जो PPT फॉर्म होता है वो ब्लैक होता है जासा कि आ रही सबी को, क्या ये बात सब को समझ में आ रही है, तो इस सलफाइट्स आर ब्लैक, अचा इनके अलावा भी कुछ सलफाइट्स होते हैं, जो ब्लैक नहीं होते हैं, तो बस केवल क्या करना है, आज, देखें फिर से, मैं यहाँ पर छोटी से कोटेशन लिख रहा हूँ, आज, अचा आज का मतलब बस नीचे, जाके नीचे छोटी से बिन दी, आज, तो आज या आज डिफरेंस है, आज, फिर, फिर सुनो, सीडी, आज, फिर, सुनो, सीडी, इनके जो सलफाइट्स होते हैं, ये सलफाइट्स होते हैं ये लो, ये सलफाइट्स होते हैं सारे कैसे black रेहां दखना है यह सारे sulfites black यह सारे sulfites yellow but FES2 होता है आर्थेनी का AS2, AS3, AS2, AS5 सारे सारे सिलफाइड यलो होते हैं आईरन का FES2 जो होता है वो यलो होता है लेकिन आईरन का एक FES भी होता है जो कि यहां पर है देखो FES यह ब्लैक है लेकिन इस FES2 को फूल्स गुड बोलते हैं इसको हम और यह हमारा यलो कलर का होता है और SN में क्या होता है कि SNS2 SNS2 जो होता है वो यलो होता है लेकिन SNS होता है यह ब्राउन होता है बस यहां पर यह बाद ध्यान रखने होगी बही इनके सारे सल्फाइट्स यलो होते हैं आर्सेनिक के सारे सल्फाइट्स तो आर्सेनिक के सारे सल्फाइट्स FES2 वो FES है SN का SNS2 भी होता है SNS2 यलो होता है लेकिन SNS जो होता है ब्राउन होता है क्या यह बाद समझ में आ रही है आज फिर सुनो CD उसके बाद anti-money का जो sulfide होता है, anti-money के सारे sulfides जो होते हैं, वो हमारे orange होते हैं, और zinc का जो sulfide होता है, वो white होता है, that's it, सारे sulfides आई थिंक आपको याद हो गया होंगे, बस इस technique को आप anyhow, मैं ये नहीं कहता कि आप यही वाली quotation याद कर लो, अगर आपको यह अच्छी लग रही है तो आप याद कर लिजे अधर वाइज आप इस तरीके से मेंटेन करें कि बिलकुल याद हो जाए क्योंकि होता क्या है कि डिरेक्टली इंटीजर टाइप कोश्चन्स में या वन करेक्ट आंसर में नॉर्मली डिरेक्ट पूछ लिया ज अगर इन वर्ड्स में अगर आपने गलती की तो डिफिनेटली कोई भी बिसमत ना सोडियम नहीं एन आई तो ये सारे के सारे टमिनलोजी को एलिमेंट से रिलेट करिए और उसको याद करिए बहुत छोड़ी चोड़ी टेक्निक्स हैं लेकिन अगर आता है तो आप दो सेक कुछ ना कुछ आपको बिलकुल नया मिलेगा थाइंक यू नेक्स टंट पर हम आगे मिलेंगे